एक ही बात को सिद्ध करने के लिए गुरुओं को, महापुरुषों को कितने मिसाल देने पड़ते हैं, जबकि जो बात आज जुगाद सच है कि परमात्मा के सिवाय कुछ बना ही नहीं है, पर इस बात को भी सिद्ध कर कर के इंसान की बुद्धि में बिठाना पड़ता है, क्योंकि वो अपनी झूठे अहंकार में, अपनी झूठी हस्ती में सारा दिन फूंडता रहता है। राम की हस्ती सच्ची है, लेकिन रावण कहता है मेरी भी हस्ती है। वो राम की हस्ती के आगे अपनी हस्ती दिखाना चाहता है। अब हमको रावण बुरा लगता है, दशहरा मनाते हैं, उसको जला देते हैं, पुतला बना के फूकते हैं, लेकिन क्या कभी हम अपने लिए सोचते हैं कि हम भी तो सारा दिन ईश्वर की हस्ती को नकार के अपनी हस्ती दिखाते रहते हैं। हम भी तो सारा दिन मैं मैं करते हैं। हम सारा समय ये जानते हैं कि ईश्वर ही सब बना है, तो मैं किसी से मनमुटाव ना रखूं, मैं किसी के अवगुण ना देखूं, बुराइयां ना देखूं, या ईश्वर से ही सब हो रहा है तो मैं अहंकार ना करूं, मैं करता हूं, मैं ना करूं तो कौन करे। हम भी तो रावण से कम ना हुए ना। फिर वो भी राम के आगे अपनी मैं दिखा रहा है, हम भी सारा दिन अपनी मैं ही दिखाते हैं, ईश्वर को प्रकट ही नहीं होने देते। लगता है नहीं मेरा नाम होना चाहिए, कुछ भी होता है तो आपको ये क्यों रहता है कि मेरा नाम हो? ये रहना चाहिए ना भगवान का नाम हो, भगवान ने किया है, भगवान से हुआ है। लेकिन आप कहते हो वो तो ठीक है, भगवान करने वाला है, पर अभी तो मैंने किया ना, काम तो तेरे मैं आया ना, लेना देना तो मैंने किया ना। तो ऐसे में ये नहीं समझ में आता है कि हम भी रावण के पद चिन्हों पे ही चल रहे हैं, वही काम कर रहे हैं हम भी। उसने राम से वैर कैसे लिया? आप बोलोगे सीता चोरी की खाली, सीता माना सत्य, सत्य को चोरी करके छिपा दिया, राम की दुश्मनी मोल ले ली। हम भी तो सत परमात्मा को छिपा रहे हैं, गुरु नानक देव जी क्या कहते हैं? आद सत जुगाद सत है भी सत, नानक होसी भी सत। जब तीन काल में परमात्मा सत्य है तो इस सत्य को इनकारने वाला सत्य की चोरी तो कर रहा है ना। रावण ज़्यादा बुरा हो गया, हम बहुत अच्छे हो गए। कैसे अच्छे हो गए? हम जाके मंदिर में मत्था टेक आते हैं, हम ना रुपया दो रुपया चढ़ाए आते हैं, फूल फल रखाते हैं। बस भगवान जी की हस्ती एक मंदिर के अंदर माने, भगवान की हस्ती सर्वत्र ना माने। हम उनको एक ही जगह प्रकट देखें, बाकी जगह कौन है फिर? हरि व्यापक सर्वत्र समाना। हमारे शास्त्र तो हमको ये कहते हैं, हरि व्यापक सर्वत्र समाना। हरि व्यापक है सर्वत्र और समान रूप से व्यापक है। और हम उस चीज़ को डिनाई करते हैं बार बार, जबकि वो डिनाई करना गलत है। हम भी ईश्वर को प्रकट करें, ईश्वर की हस्ती को जानें और अपनी मैं को माइनस करें। अगर हम जानेंगे परमात्मा की हस्ती को, हमें अपनी मैं करने में शर्म आएगी। हमें अंदर से लगेगा मैं मैं कैसे कर सकते हैं भाई, है ही भगवान, होता ही भगवान से है, करता ही परमात्मा है। अब एक तरफ हम बोलते हैं हुक्म के बिना पत्ता नहीं हिलता। जब हुक्म के बिना पत्ता नहीं हिलता, हमारे हाथ पैर हिलते हैं? ये भी तो हुक्म से हिलते होंगे ना। कोई भी सेवा कर पाते हैं, हम भी तो हुक्म से ही कर पाते होंगे। बगैर हुक्म के कर लेंगे क्या? नहीं कर पाएंगे। तो ये हाथ पैर भी हिले हुक्म से। कितने लोगों को सुनते हैं कि रात को अच्छे भले सोए, <clears throat> सुबह उठे टांग ही नहीं चली, भाई क्या हो गया पता नहीं। डॉक्टर को दिखाया, भाई पैरालिटिक अटैक आ गया। डॉक्टर को दिखाया, भाई कोलेस्ट्रॉल इतना बढ़ गया, उसने टांग पे असर कर दिया। किसी की शुगर इतनी लो हो गई, टांगे चली गईं। तो इसका मतलब है हमसे भी जो हो पा रहा है, इस शरीर द्वारा जो भी हो रहा है, हुक्म के अंतर्गत हो रहा है ना। फिर हम कम से कम इतना तो समझें, इतना तो जानें कि हुक्म से सब हो रहा है, मेरे को सारा श्रेय परमात्मा को ही दे के चलना चाहिए।
हम परमात्मा को कहाँ पकड़ते हैं? जब विफल होते हैं, जब फंस जाते हैं, फिर हमें याद आता है भगवान। वैसे नहीं याद आता। जैसे पुलिस है ना, <clears throat> ऐसे नहीं याद आएगी आपको। कब याद आती है? जब चोरी हो गई, जब एक्सीडेंट हो गया, सौ नंबर पे फ़ोन करो, सौ नंबर पे फटाफट याद आता है, पुलिस को बुलाओ। और वैसे कभी अच्छे से तुम आ गए, चले गए, क्या तुमने कभी thanks किया पुलिस वालों का? नहीं याद आता ना कि हमने thanks भी करना है। ऐसे हम परमात्मा से भी करते हैं। जब फंस जाते हैं, भगवान तू ही तो है, भगवान मैं तेरे को ही तो मानता हूँ। अब गणेश जी भी आ जाओ, शिव जी भी आ जाओ, राम जी भी आ जाओ, माता जी भी आ जाओ, पिताजी भी आ जाओ, सारे आन दो। अब एक सांस में सारे भगवान याद आ जाते हैं, जितनों को जानते हो सारे याद आ जाएंगे, क्योंकि फंस गए, क्योंकि विफल हो गए। अब हम भगवान भगवान करने लगे। और जब हम नहीं फंसे या सफल हो गए, किसकी पीठ थपथपाई? अपनी। खुश हो गए, मैंने इतना बढ़िया काम किया, मैंने इतनी अच्छी सेवा की। बिगड़ते ही याद आता है, सब्जी बढ़िया बन गई, मैंने बनाई, बड़ी मेहनत करी मैंने, कई घंटे मेहनत करी मैंने, खड़ा रहा रसोई में, और जहाँ जरा सी बिगड़ गई, हे भगवान ये क्या हो गया, तब आए भगवान जी याद। उस टाइम बोलते वाह भगवान, आपकी कृपा, आपकी मेहरबानी, बहुत बढ़िया हो गया ये। वो मुश्किल लगता है। हम भगवान को तब प्रकट करते हैं जब हम परेशानी में आते हैं, और जब सब कुछ स्मूथ है, सारे हार हम अपने गले में डालते ही चले जाते हैं, अपने आप को पूरा श्रेय देते जाते हैं। लेकिन संत ऐसा नहीं करते हैं। सूरदास जी को बुलाया अकबर ने दरबार में, उन्होंने भजन गाया। अकबर ने गले से माला उतार के सूरदास जी को दे दी, उनके ऊपर फेंकी ऐसे। सूरदास जी ने माला ली, आकाश की तरफ उछाल दी। अकबर को बहुत बुरा लग गया, बोला तुम मेरी जो गिफ्ट दी हुई है उसकी तौहीन कर रहे हो। बोला मैं तौहीन नहीं कर रहा हूँ, कान्हा की थी, कान्हा को दे दी। इस पर भगवान का अधिकार है। ना ये गीत ना गला था तेरे मिलन से पहले। भाई ये तो भगवान ने कृपा की, तो ये गीत लिखे जाते हैं। भगवान ने कृपा की तो मैं दो शब्द गा बैठता हूँ, गीत भी उसके दिए हुए, गला भी उसका दिया हुआ। अगर उसने अंदर से प्रेरणा ही ना दी होती, अपनी भक्ति ना इतनी जगाई होती, मैं गीत कहाँ से लिखता? और गाने का भी शफा उसने दी है, मेरा तो कुछ नहीं है। तो माला कान्हा की थी, कान्हा को दे दी। अब हमारे जीवन में जो कुछ घटता है, क्या कान्हा की माला नहीं है वो? सारा श्रेय किसको जाना चाहिए? जब हमें प्रशंसा मिलती है, तारीफ मिलती है, वाहवाही मिलती है, हमें किसको समर्पण करना चाहिए? हमें परमात्मा को याद करना चाहिए ना। भगवान इस पर आपका अधिकार है, मेरा नहीं है। घर में समझो आपकी बहू ने कोई डिश बनाई, मेहमान आए थे, वो आपकी फ्रेंड्स हैं, किटी पार्टी वाली हैं, और वो आपको बोल गई, अरे बड़ी अच्छी चीज़ बनाई तूने। वहाँ पर भी कहना पड़ता है मेरी बहू ने बनाई, नहीं तो वो तो चली जाएंगी खा के, तुम्हें दो दिन रोटी नहीं मिलेगी, है ना। फटाफट कहते हो नहीं नहीं ये मैंने नहीं, ये तो इस बच्ची ने बनाई है, बहुत अच्छा बनाती है। भगवान का भय हमें इतना भी नहीं होता ना, क्योंकि भगवान मुंह नहीं बनाते, क्योंकि अगले दिन भगवान ये नहीं कहते क्यों आया है मेरे मंदिर में। तो हमको परमात्मा का इतना सा भी डर नहीं जितना सांसारिक लोगों का है। क्या हस्ती देके बैठे हम भगवान को? ऐसे कहेंगे सब ते वड्डा वड्डा करके उसको ऊपर ही चढ़ा दिया। और अपनी धरती पे अपनी मैं, अपना अहंकार, ये अहंकार की जो भावना है, यही मिटाने के लिए संत बार बार हमको बताते हैं कि सब परमात्मा ही बना है। शक्ति भी परमात्मा की, करने वाला भी परमात्मा, बुद्धि को प्रकाशित करने वाला भी परमात्मा। अभी कल परसों कोई केस आया, वो बता रहे थे, बोले हस्बैंड गाड़ी चला रहे थे और गाड़ी चलाते चलाते उनको अचानक हार्ट अटैक आया होगा, सडन, वो जो साइलेंट अटैक आता है। गाड़ी दे मारी उसने पटरी में, खुद भी गया, बेटा साथ बैठा था वो भी गया। अब जब हम चला लेते हैं, ठीक आ जाते हैं, ठीक चले जाते हैं, हमने बहुत अच्छी गाड़ी चलाई, हम आ गए ना। और देखो खेल तो ऐसा भी हो सकता है।
अचानक आंख के आगे अंधेरा आ जाए, चक्कर आ जाए, कुछ भी तो पॉसिबल है। लेकिन जब तक सब ठीक चलता है तो हम अपने को श्रेय देते हैं। हाँ, एक आध बार ठोकर लग जाए, चोट लग जाए, फिर डर आ जाता है मन में, और डर के मारे भगवान को याद करते हैं, हे भगवान ठीक ठाक पहुंचा देना, हे भगवान ठीक ठाक काम करवा देना। अब भी हम ये नहीं कहेंगे कि आपने श्रद्धा से प्रेम से ईश्वर को श्रेय दिया, डर से, डर के मारे भी परमात्मा को याद करना ये स्वार्थ हुआ, भक्ति तो नहीं हुई। भक्तिवान पुरुष कैसा होता है? मीरा के घर में पहला दिन उसको बोला गया भी आज तुम, जैसे रीत होती है ना हम लोगों में चौके चढ़ाने की, वहाँ पहली रसोई थी मीरा की। अब सबको समझ ना आए भाई ये गिरधर को लेके घूमती रहती है, पता नहीं क्या पकाएगी क्या करेगी। जब खाना बनाया उसने, सबने खाया, सारे वाह वाह करने लगे, बहुत अच्छा खाना पकाया, बहुत बढ़िया बनाया। सब पूछ रहे हैं मीरा तुम इतना अच्छा जानती हो, हमने तो सुना था तुम बचपन से सिर्फ कान्हा के साथ ही खेली हो, इतना अच्छा खाना बनाती हो तुम, कैसे बनाया इतना अच्छा? मीरा मुस्कुरा के कहती है मैंने तो ये भी नहीं बनाया। सबने कहा हमने देखा रसोई में तुम खड़ी थी, बना रही थी। बोला मेरे कान्हा ने बनाया, मैंने नहीं बनाया, मैं तो उसको याद कर रही थी। प्रसाद में रस तो वो डालता है। आप देखो प्रसाद में रस कहाँ से आता है? ईश्वर के नाम से आता है। वही चीज़ घर में बना लो, वही चीज़ मंदिर में खा के आ जाओ, वही हलवा गुरुद्वारे में खाओ, वही घर में खाओ। घर में हलवा ही लगेगा, प्रसाद लगता ही नहीं। और वहाँ हलवा कहने का मन नहीं करता प्रसाद, और भी लेना हो थोड़ा सा प्रसाद और दो, अच्छा लगता है ना। वही दाल रोटी घर में बनाओ, वही लंगर में खा के आओ।
विश्वकर्मा डे आता है ना, गोवर्धन पूजा, सारी सब्जियां डाल के वहाँ सब्जी बनती है। और मेहमान आने वाले हो, घर में मिक्स वेजिटेबल फ्राई कर कर के बनाते हो, वो स्वाद फिर भी नहीं आता। वहाँ फ्राई भी नहीं करी गई, ऐसे ही डालते गए पतीले में, अनुपात भी नहीं है, जो सब्जियां कोई ले आया डालो डालो डालो। और मिक्स वेज बनाने के लिए सोच सोच के सब्जियां फ्राई कर कर के सब्जियां, फिर भी वो स्वाद आया लंगर वाला? नहीं आया। क्योंकि स्वाद आता है भगवान के नाम से, और किसी चीज में स्वाद नहीं है। हरि के नाम में स्वाद है, हरि को याद करने में स्वाद है। जब मनुष्य अपने अहंकार को आगे करता है तो कर्म अच्छा नहीं होता है। जब ईश्वर को आगे करता है, अपना अहंकार भूल जाता है। कौन कर गया काम? परमात्मा कर गया। जिस दिन बोलोगे मैं ये काम बहुत अच्छा करता हूँ, मैं ये डिश बहुत अच्छी बनाता हूँ, आप मेरे घर आना, हम आते हैं, बनाओ, उसी दिन बिगड़ेगी। बोलोगे आज वो स्वाद नहीं आया क्योंकि आज तूने बनाई। और रोज़ क्या होता है, तुझे मैं याद नहीं होती, भगवान काम कर जाता है। एक बच्चा एग्जाम में लिखता है, वो गुम में कोई लिख गया पेपर, लेकिन जब उसको ख्याल आ जाता है मैं कितना अच्छा लिख रहा हूं, क्या होता है, अब भूल गया। अब पेन लेके कान में मारेगा, मुंह में मारेगा, डेस्क पे मारेगा, याद ही नहीं आ रहा। जब मेरी मैं गुम है, परमात्मा आके कार्य कर जाता है। और जहां हम अपनी मैं खड़ी करते हैं वहां हमारे काम में बिगाड़ हो जाता है। प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स हैं रोज़मर्रा के जीवन में। आप देखना, जहां जहां आप अपनी मैं करते हो, मैं ये काम, मैं गया करके आ जाऊंगा, बंदा ही नहीं मिलेगा, करोगे कहाँ से? तेरी पहचान वाला ही आज छुट्टी पे होगा, बाकी होंगे, करके आओ। मैं इतने बजे टिच पहुंच जाऊंगा, टिच पहुंच जाता हूँ, मेरे को देर से आना पसंद ही नहीं है। गाड़ी का टायर पंचर होगा, गाड़ी खराब होगी, ट्रैफिक मिलेगी, जाम मिलेगा। मैन प्रपोजेस god डिस्पोजेस। भगवान वहीं तुम्हें मात देने को खड़ा है। ये भी अनुभव करो, जहाँ जहाँ हम अपनी मैं करते हैं वहीं वहीं हमको मात मिलती है।
वहीं वहीं अपोजिशन को हमको फेस करना पड़ता है, जहाँ जहाँ हम अपना अहंकार दिखाते हैं। पर जब ईश्वर के भरोसे चलते हैं तो बहुत रिलैक्सिंगली चल सकते हैं। जो उनके सहारे हैं वो आके बचाते हैं, वो आप पत रखते हैं, वो आप चलाते हैं, जो भी उनके भरोसे पर चलता है। भरोसे पर चलने वाले के ही तो भगवान ने हुंडियां भरी, भात भरे। सुना है हम सब ने, भगवान ने भात भरे, पर कभी किसी के यहाँ तुमको भी देना लेना पड़ता है, नंद के यहाँ, किसके यहाँ। कभी कहते हो भगवान ने भात भर, इतना लाख लग गया मेरा, कितनी जोर से हुंकार भरते हो। एक एक चीज की फोटो खिंचवाते हो, फोटो खींचो, ये सेट दे रहे हैं, फोटो खींचो, ये साड़ी दे रहे हैं, फोटो खींचो, ये गिफ्ट दी है। कहते हैं भगवान ही आज तक भरता आया है ये भात, तो अभी भी भगवान ने भरा है, हम कौन बीच में? हमको हैसियत देने वाला परमात्मा, उसने करा दिया। उसने जिसको जो पहुंचाना हो अगले की प्रारब्ध होएगी। क्या कभी हम ऐसा विचार करते हैं? क्या कभी हम परमात्मा का नाम लेते हैं कि परमात्मा ने दिया तो हो गया, मैं कहाँ करता? जिसको भगवान ने जहाँ जो दिलवाना होगा, निमित्त इधर बना दिया होगा, दिलवा दिया होगा। लेकिन हम ऐसा सोचते ही नहीं हैं। हम तो सोचते हैं हमने दिया, हम ना देते तो काम ना बनता। ईश्वर की सृष्टि अनाथ ही नहीं है, किसी का काम रुकता ही नहीं है। भगवान सब कार्य अपने आप करता रहता है। अब देखने में चाहे आ जाए, हनुमान जी संजीवनी बूटी ले आए, लेकिन हनुमान जी की शक्ति कौन है? भगवान स्वयं है। जिसको उन्होंने जीवन दान देना है कैसे भी देंगे। इसीलिए तो हनुमान जी कहते हैं मेरे को श्रेय मत दो, तो राम नाम लेके चलते हैं। और अगर कोई थोड़ा बहुत अभिमान हो भी सही, क्या खेल किया भगवान ने, भरत की शक्ति दिखा दी। ऊपर से उड़ के जा रहे हैं, भरत जी ने वहीं पकड़ लिया परछाई से, नीचे आ जाओ, कौन हो, कहाँ जा रहे हो, मेरे इधर से कैसे उड़ के जा रहे हो। जैसे आजकल आपकी कंट्रीज के प्लेन उड़ जाए किसी का, पकड़ लेते हैं ना, ये दूसरे देश का जहाज यहाँ क्या कर रहा है। भरत जी ने पकड़ लिया, ये आकृति कौन है, कहाँ जा रही है, क्या है इसके पास। हनुमान जी तो वहीं पानी पानी हो गए। हरिते बड़ा हरि का दास, अरे ये तो राम से भी बड़ी शक्ति वाला बैठा है भगत यहाँ पे, ये तो शुक्र है राम मुंह से निकला तो बच गए हनुमान जी, नहीं तो भरत जी तो वहीं कैद कर लेते थे। तो एक भगत के आगे दूसरे भगत को खड़ा करना, भगवान भक्ति का भी मान मार छोड़ते हैं। कभी भी देखना आपको लगे मैं बड़ा भगत, मैं बहुत ऐसा। आज सुबह भी किसी ने बोला, बोला हमको अंदर कई बार आ जाता है भाव, हम बहुत अच्छे चल रहे हैं, बहुत अच्छे बढ़ रहे हैं। तो जूम पर सुना लोग ऐसे जो मिले भी नहीं हैं, खाली यूट्यूब से कनेक्टेड हैं। बोला इतनी शर्म आ गई आज कि तुम रोज़ सामने बैठने के बाद भी गलतियां तो कर रहे हो, और उनकी भक्ति देखो, उनका प्यार देखो, जो बाहर से मिले भी नहीं, देखा भी नहीं, अचानक यूट्यूब खोलते खोलते सत्संग देखा और वो तो लौ लगा के बैठ गए। वो कह रहे हैं हमारे जीवन में इतने चेंजेस आ गए। तो मैंने बोला उसको एक भगत के आगे दूसरे भगत को खड़ा करना भगवान की रीत है, ताकि कोई अपने आप में यहाँ भी श्रेष्ठता का अहंकार ना कर ले। आ जाती है ना मैं फटाफट, मैं बड़ा भगत हूँ भगवान का, भगवान और भगत खड़ा कर देते हैं, बेटा तेरे से श्रेष्ठ भगत है। अहंकार आया था ना अर्जुन को, मैं बड़ा भगत, तभी तो भगवान ने मेरा रथ चलाया, युद्ध में मेरे साथ रहे, फिर मेरे लिए हथियार उठा लिया, प्रतिज्ञा तोड़ दी, भीष्म प्रतिज्ञा से मेरे को बचाया। बड़ा अहंकार। अचानक बैठे बैठे भगवान बोलते हैं, अर्जुन चल जरा घूम के आते हैं, मन नहीं लग रहा आज। अब सोचे भगवान का मन नहीं लग रहा, ऐसा हो सकता है, लीला है कोई, पर समझ नहीं पाया। बोला अच्छा मन नहीं लग रहा होगा, बड़े दिन से बिजी थे, लड़ाई वड़ाई में मेरे साथ, थक गए होंगे, बोर हो गए होंगे, चलिए चलिए घुमा के लाता हूँ। घूमने गए, खेत वेत थे उधर, घूम रहे थे। रास्ते में देखा एक बड़ा बुजुर्ग आदमी सूखी घास खा रहा था, तलवार उसके पास रखी हुई थी। अजीब सा दृश्य। बोला भगवान ये कौन है बुड्ढा, सूखी घास क्यों खा रहा है, तलवार क्यों रखी हुई है पास? भगवान बोले जा पता करया। उसी से ही पूछा, मेरे को क्या पता, जाता हूं, पर ध्यान रखियो एक बात का, नाम मत बताइयो अपना कि मैं अर्जुन हूं।
अब एक बार तो लगा नाम क्यों ना बताऊं, दुनिया जानती है मुझे, नाम क्यों ना बताऊं। भगवान ने बोला भाई मैं कह रहा हूं नाम मत बताइयो, चला जा, नाम गुप्त रखियो, मान जा मेरी बात। चला गया। बुजुर्ग से पूछा जाके, ये आप सूखी घास क्यों खा रहे हैं? बोला हरी घास में जीव होता है, तो मैं जीव हत्या से बचना चाहता हूं, सूखी घास खा रहा हूं, जो अब मर चुकी मैं बस उससे ही गुजारा कर रहा हूं, वहां तो जीव है तो मैं कैसे खाऊं। अच्छा, फिर ये तलवार क्यों रखी है आपने पास में? तलवार क्यों लेके बैठे हो? अगर आप इतनी अहिंसक हो, जीव हत्या से इतना डरते हो कि आप सूखी घास खा रहे हो, हरी घास तक नहीं खाने को तैयार, तलवार क्यों रखी है? उसने तो व्यंग्यात्मक पूछा था, टॉन्ट करते ना किसी को, वैसा पूछा। बुजुर्ग आदमी कहने लगा, पहले मुझे बता, तेरा नाम प्रहलाद, अर्जुन कुछ ऐसा तो नहीं है? नहीं नहीं, मेरा नाम नहीं है, मना किया था कृष्ण ने। ये तलवार आपने रखी क्यों है? बोला तलवार ना मैंने रखी है प्रहलाद के लिए, नारद के लिए, द्रौपदी के लिए और अर्जुन के लिए। इन चारों का गला काटूंगा। भाई इन चारों ने आपका क्या बिगाड़ दिया जो आप इन चारों का गला काटोगे? बोला एक तो मुझे गुस्सा आता है बहुत नारद पर, सारा दिन नारायण नारायण नारायण, मेरे भगवान की नींद फिटा रखी है, कभी भी नारायण नारायण करता रहता है, चुप करे थोड़ी देर उनको आराम करने दे, मिले सही नारद उसकी गर्दन उड़ाऊंगा। फिर भाई ये प्रहलाद ने क्या कर दिया? बोला कभी मेरे भगवान को आग में प्रकट करता है, कभी सांपों में प्रकट करता है, कभी बिच्छुओं में प्रकट करता है, क्या हो जाता, शरीर थोड़ा सा कष्ट में आता, मर जाता, भगवान को कहीं भी बुला लेता है। मेरे भगवान को कितनी पीड़ा होती होगी, कितनी तकलीफ पहुंचती होगी, ये कौन सा तरीका है, क्यों करता है ये ऐसा? तो मैं तो भाई इसको भी मारूंगा। द्रौपदी ने क्या किया? बोला द्रौपदी को देखो, थोड़ी सी बेइज्जती हो जाती ना, मेरे भगवान को साड़ी में भी प्रकट किया, अब डरते डरते बेचारे ने पूछा अर्जुन ने क्या किया? अब चौथा नंबर अर्जुन का लगा के बैठे हो, अर्जुन ने क्या किया? बोला अर्जुन तो पूछो ही नहीं, मिले सही अर्जुन को तो कोई बात किए बिना काट डालूंगा। भाई अर्जुन ने किया क्या? मेरे भगवान को टांगे वाला बनाया, खुद पीछे बैठ गया आराम से, और मेरे भगवान इसका रथ हाँकते हैं। मेरे भगवान को टांगे वाला बनाया इसने, मेरे भगवान से पहिया उठवा दिया, मेरे भगवान को इसके कारण झूठ सच करने पड़े, मेरे भगवान की बदनामी हो गई। भैया अर्जुन मिले उसकी भी गर्दन। अर्जुन भागा भागा वहां से, सीधा आके भगवान के पास रुका, जल्दी चलिए, क्या हो गया? बोला मैं सोचता था मैं ही बड़ा भगत हूं आपका, पर आपके भक्त तो एक से बढ़कर एक हैं, जो पहलू हमने सोचा भी नहीं कभी, दिमाग में ही नहीं आई कभी बात, ये आपका भगत तो वो चिंतन किए बैठा है। मैं तो अहंकार करता था अपने मेरा रथ चलाया, वो मेरी गर्दन काटने को है कि तूने मेरे भगवान से रथ चलवाया कैसे। मैं तो सोचता था ये बहुत बड़ी बात हो गई, दुनिया में नहीं हुई आज तक, बहुत बड़ी बात हो गई है कि मेरा रथ भगवान चला रहे हैं, और ये कहता है तूने रथ चलवाया कैसे। आके भगवान के पांव पड़ा, बोला मेरे को मिथ्या अहंकार था कि मैं बड़ा भगत हूं, आपके भक्त तो एक से बढ़कर एक हैं, हम भक्ति का भी अहंकार नहीं कर सकते हैं, हम नहीं कह सकते हैं हम बड़े भगत हैं। अब हम व्रत रखते हैं, हम कहते हैं हम बड़ा भगत हैं, हम व्रत रखते हैं। अब ऐसे ऐसे भगत हैं जो जल तक नहीं स्वीकार करते, चालीस चालीस दिन अन्न नहीं खाते, अब उनसे मिलो तो शर्म आ जाती है। हम कहते हैं हम तो रोज पाठ करते हैं, ऐसे भगत हैं जो अखंड पाठ कर रहे हैं, ऐसे भी भगत हैं, क्या बोलोगे? हम तो बोलते हैं हमने तो बड़े संभाल के लाल कपड़े में रखी है रामायण, लाल कपड़े में रखी है गीता। ऐसे भी भगत हैं भोजन करते करते भी पढ़ते हैं, उसे दाग पड़े हुए हैं उनकी रामायण में, गीता में। वो कहते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर भगवान की महिमा के बिना तो रोटी नहीं अंदर जाती, हम क्या करें? ऐसे भगत भी हैं। कुछ कह सकते हो क्या कि मैं ही श्रेष्ठ हूं? पता नहीं कौन कितना श्रेष्ठ भगत है, कौन कितना अंदर से परमात्मा से जुड़ा हुआ है। ये टक्के वाली भक्ति, उसमें भी हमारा अहंकार। सवेरे मंदिर जाएंगे, लोग देख रहे हैं मैं मंदिर जाता हूँ, मैं फूल चढ़ाता हूँ। कार्तिक महीने जाके चाहे सो जाएं मंदिर में, पर दिखावा करने के लिए जाना जरूर है सवेरे सवेरे। फिर सबको कहना पूरा कार्तिक नहाया मैंने, मन ने कितना नहाया।
तन ही नहा के चला जाता था वहां भी। ये तो शुक्र है पंडित जी क्रॉस क्वेश्चनिंग नहीं करते, क्योंकि पेड़ हैं बेचारे, कुछ कह नहीं सकते तुम्हें। अगर पंडित जी पूछें कल क्या सुना था, बताना जरा। एक प्रश्न पूछ लें तुमसे, राधा जी के पिताजी का नाम क्या था, तुम्हें क्या पता? तुम कहोगे पंडित जी आप कथा करो ना, खत्म करो, देर हो रही है, बच्चों ने स्कूल जाना है, टाइम ना वेस्ट करो। दरअसल तो तुम कुछ सुनते ही नहीं, अहंकार बहुत बड़ा कर लेते हो, सुनते कुछ भी नहीं। कीर्तन में पहुंच गए तो वहां तो आपको साड़ी सूट दिखाना है, वहां तो आपने इधर उधर देखना है कौन कौन आया है, एक से एक से हेलो हाय करनी है। एक मंदिर जैसे स्थान में जाके भी क्या हमारा पूरा कनेक्शन भगवान से बनता है? कभी सोच के देखो, क्या हम परमात्मा से फुली कनेक्ट होते हैं कभी? क्या हम बस भगवान से कनेक्टेड हैं? मुझे तो याद ही नहीं कौन आया कौन नहीं आया, मैंने देखा ही नहीं किसी को, मेरी तो लौ लगी थी भगवान से। कभी हमने ऐसा सोचा, विचार किया? कभी सोच के देखो। भले हम बोलें श्याम सुंदर, और सुंदर से तो मन नहीं हटना चाहिए, लेकिन आपको श्याम सुंदर तो बस एक यूं किया, बाकी बाकी इधर उधर, अरे इसका सूट बड़ा सुंदर था, अरे इसकी फलानी चीज अच्छी थी, अरे ये नाचा बहुत, ये सब दिखा, भगवान की झांकी से मन नहीं हट गया। विचार करके देखें, हम जो करने आए हमने वो तो कभी किया ही नहीं। अगर आप मंदिर से होके जाए, कोई पूछे आज भगवान की झांकी कैसी लग रही थी, आपको क्या पता? आप तो ज्यों-ज्यों नजदीक आते गए आंखें और बंद ही कर ली। कभी ऐसा किया बेटा आया हो फॉरेन से, उसको देख के आंखें बंद करो, फाड़ फाड़ के आंखें, मेरे को देखने दे, मेरे को देखने दे, मेरे को जी भर के देखने दे। परमात्मा से कभी हुआ ही नहीं कि जी भर के दर्शन कर लूं। कल आया था, उसके बाद आज देख रहा हूं, 24 घंटा बीत गया, भगवान मुझे जी भर के दर्शन करने हैं आपके। आया ख्याल ऐसा? आता ही नहीं है। इवन भजन भी गा रहे हो तो भी आंखें लोग खुश हो रहे हैं, प्रभावित। नया भजन गाया मैंने, बड़े रौनक ही मैंने लगाई कीर्तन में, वहां पहुंची रौनक, दरबार में अर्जी स्वीकार हुई। परमात्मा के रौनक अगर परमात्मा के लिए लगती, यहां बाहर आती।
दो बातें हैं, एक भक्ति में मन नाचता है, एक अहंकार में मन नाचता है। अगर हमने अच्छा भजन गाया, हमारा मन अहंकार में नाचता है, बहुत हैप्पी होते हैं, खुश हो जाते हैं, वाह वाह मैंने अच्छा भजन गाया, देखा मजा आया ना सबको, सारे नाचे ना उठ के, मैंने गाया। पहले तो ऐसे ही बैठे थे ये लोग, ऐसे लग रहा था मुर्दानगी छाई है, मेरे जाते ही रौनक आ गई अहंकार में। एक होता है दिल बाग बाग हो जाता है अंदर से, रौनक हृदय में आ जाती है, कितना प्यारा है नाम तेरा। वो जो मन में उमंग आता है, प्रेम आता है, अपने अंदर आनंद प्रकट होता है, ऐसे लगता है परमात्मा मेरे ही साथ है, ऐसे लगने लगता है भगवान जैसे घट में आ गए हों। आनंद तो वो आना चाहिए ना, भक्ति में आनंद तो वो आना चाहिए। एक ने बोला मैंने इतने लाख बार गायत्री की माला करी है। हमने उससे पूछा अगर तेरा मंत्र में मन था गायत्री में तो गिना किसने, और अगर तेरा मन गिनती में था तो गायत्री में नहीं होगा। एक में हो सकता है ना मन। माला जिसको याद है, इतनी माला करी मैंने, क्या उसका माला में मन था? माला में मन होता तो ये याद नहीं होता कितनी हुई। और ऐसे भक्त को दोष भी नहीं लगता, कभी कभी नहीं दोष लगेगा। तुम आधा भजन गा के मन भीग गया, आंसू आ गए, वो आधा भजन भी कबूल हो जाएगा, आधा चालीसा भी कबूल हो जाएगा। याद रखना, परमात्मा को गिनती नहीं आती है। अगर गिनती आती वो हमें बेहिसाब कभी ना देता, हिसाब से देता ना। पर आज दिन तक हमें जो मिला है कैसा था? बेहिसाब था। इसका मतलब उसको गिनती नहीं आती। अब तुम गिनती करके पूजा करते हो, गिनती करके पाठ करते हो। सात दिन नवराते हैं ना, व्रत रखना है, आठवें दिन भी रख लेते, पाप हो जाता। सात दिन नवराते हैं ना, कीर्तन करना है, आठवें दिन क्यों बंद किया? आज ना बस अब गुरु नानक बर्थडे है ना, कार्तिक हो गया, पूरा हो गया कार्तिक, क्यों अगले दिन सवेरे पांच बजे आते तो भगवान जी सो रहे होते क्या? दर्शन ना देते क्या? सोच के देखो, हमारी बुद्धि है जड़, भक्ति भी हमें सही नहीं आती करनी। गोपियों ने मना कर दिया उद्धव को, ये मोहब्बत की बातें हैं उद्धव, बंदगी मेरे बस की नहीं है। यहाँ सिर दे के होते हैं सौदे, आशिकी इतनी सस्ती नहीं। और उसके बाद क्या बताया, इश्क वालों ने कब वक्त देखा, तेरी पूजा में पाबंदियां हैं। तू जिस पूजा की बात करता है वो तो पाबंदी है, सुबह करनी है, शाम करनी है, मंगला आरती करनी है, ये वाली करनी है, पर उसमें पाबंदी है। इश्क वाले वक्त थोड़ी देखते हैं। इश्क वाले को तो रात को याद आ जाए, रात को याद करता है, दिन को याद आ जाए, दिन को याद करता है। वो थोड़ी देखता है भगवान के सोने का समय, खाने का समय। जिससे बहुत प्यार होता है उसके घर तो हम खाने के वक्त भी जा धमकते हैं। वो पूछेगा, कई बार तो पूछता भी नहीं, अरे रोटी खा रहे थे, वाह भाई ला प्लेट इधर ला, उसके खाते हुए की प्लेट इधर करके खा लेते हैं। पर फॉर्मेलिटीज़ कहाँ होती हैं जहाँ अंदर का प्यार नहीं होता। नहीं नहीं हम खा के आए हैं, नहीं लंच तो हम करके आएंगे, नहीं आप टाइम बता दें हम उतने बजे आए, फॉर्मेलिटी ना करना मेरे लिए। ये ऐसे वाली तो बंदगी भक्त की नहीं होती है। वो तो परमात्मा से अपनत्व महसूस करता है ना। हमने सारी गिनतियां नहीं कर रखी, गिन गिन के नाम लेते हैं, गिन गिन के याद करते हैं, गिन गिन के काम करते हैं। गिनती क्यों? भगवान के प्रेम में, भगवान के भक्ति में गिनती का कोई काम ही नहीं। अनगिनत जपो, सारे काम गिन के करते हो, तभी तो तुम्हारा दुनिया में भी प्यार नहीं बनता। देख, दो बार मैं पहले समझा चुका हूं, अब तीसरी बार चांटा मारोगे, तभी तो तुम्हारा प्यार नहीं होता। गिनते हो। दो बार मैंने ही पहले बुलाया, अब तीसरी बार तो उसको बुलाना पड़ेगा। घर में एक हस्बैंड वाइफ में ही पूरी तनातनी चलती है। पिछली बार भी मैंने सॉरी बोली थी, इस बार मैं तो नहीं बोलूँगा, बोलेगी तो बोले। गिनती, हमारी हर जगह गिनती चलती है। गिनती से प्यार कभी भी टिकता नहीं। जहाँ गिनतियां हैं वहाँ प्यार नहीं है, जहाँ गिनती है वहाँ भक्ति नहीं है। ये सब में गलत बात है गिनती। बुल्ले शाह बैठे जंगल में और जंगल में बैठ के सोच रहे हैं, इतने शास्त्र पढ़े, इतनी तपस्या की, इतने साल हो गए, भगवान मिला नहीं, मौज आई नहीं अंदर की।
उदास हो रहे थे याद कर कर के अपनी सारी साधना। इतने में दो ग्वालने आई, हिसाब करने बैठ गई सामने। एक का हिसाब नहीं मिल रहा था। दूसरी ने याद दिलाया, वो जो यार के घर दूध दे के आई है वो गिना। बोलती है पागल कहीं की, यार से कोई हिसाब होता है? बुल्ले शाह एकदम चौंक उठे, बोले मैं तो अभी यार से हिसाब कर रहा था बैठ के, यार से कोई हिसाब नहीं होता है। एकदम उनके मुंह से निकला, जंगल ढूंढा बेले ढूंढा, ढूंढ थका सब थाइयां, इधर उधर किथे ना मिलिया आन मिला विच माइयां। अरे ये तो ग्वालनों ने मेरे को बोध दे दिया कि मेरी गिनती के कारण ही मुझे आनंद नहीं हो रहा है। मैं गिन क्यों रहा हूं, मैं हिसाब क्यों कर रहा हूं? यार से तो हिसाब नहीं होता है ना, प्यारे से तो हिसाब नहीं होता है, हिसाब क्यों करना? जब वो मुझे बेहिसाब दे सकता है, मैं उसकी बंदगी बेहिसाब नहीं कर सकता। मैं क्यों गिन के ही 108 बार उसका नाम लेना चाहता हूं? एक माला करूंगा, दो माला करूंगा, अरे श्वास ही सिमरन की माला बन जाए तो क्या फर्क पड़ता है? जब श्वासों की माला पे नाम संत तुझको समझाते हैं, सुन हिदायत अमल कर नादान न गुजरे दिन फिर आते हैं। ग्रंथ साहब में क्या लिखा? श्वास श्वास सुमरो गोविंद, मन अंतर की उतरे चिंत। क्या अपने श्वास को हम सिमरन की माला नहीं बना सकते? हम ये क्यों सोचते हैं कि हम तो बस गिन के ही जपेंगे? अनगिनत जप के देखो ना, अनगिनत भक्ति करो ना, अनगिनत पाठ करो ना। अगर रस आ रहा है तो अनगिनत करो, पाठ अच्छा लग रहा है अनगिनत करो, कोई भजन अच्छा लग गया अनगिनत गाओ। एक बार क्यों गाना, दो बार क्यों गाना, बार बार गाओ। हम लोग guru के पास जाते थे तो भजन बना ले जाते थे कभी-कभी, तो हमको लगता था इनको अच्छा लगा है भजन, खुश हो रहे हैं। फिर वो बोलते थे थोड़ी थोड़ी देर में सत्संग में, भजन बताओ जो नया बता रहे थे, सुना दिया। कमरे में बैठे भजन बता, नया बड़ा अच्छा भजन बना के लाया, फिर गाया, फिर दिन में 10 बार गा दिया भजन। फिर लगता था एक ही भजन कितनी बार गाएं। लेकिन धीरे धीरे समझ आया कि वो कहते थे अगर तुमने बनाया, तुम्हारे हृदय के भाव है ना, अपने भाव बढ़ाओ ना, बार बार दोहराओ, बार बार दोहराओ, बार बार वो रस प्रगट होए अंदर से। एक भजन को 10 बार भी गा सकते हैं। और हम लोग सोचते थे एक भजन को एक बार गा दिया, दोबारा कैसे गाएं। और कभी-कभी तो ये भी लगता था कल ही तो गाया था, अब आज नहीं गाते, आज कोई नया सुनाते हैं।
वो बोलते थे तो क्या हुआ, तेरे मन में जिससे मौज आ रही है, तेरे मन में आनंद आ रहा है, तुम दिन में दस बार गाओ ना उस भजन को, क्या फर्क पड़ता है। बार बार उस भजन को गाने से तुम्हारा रस बढ़ेगा, तुम्हारा आनंद बढ़ेगा, तुम्हारी मौज बढ़ेगी। अब देखो ये विचार ही नहीं था कभी, ये सोचा ही नहीं कभी कि पुनरावृत्ति से अपना फायदा होता है। अगर मीठा लग रहा है राम का नाम, हनुमान जी सारा दिन जपते हैं, रात को राम जी सो जाते हैं, हनुमान जी अपने जाप में लगे हुए हैं। लगे हैं नहीं लगे हैं? मीरा भले बाहर से लड्डू गोपाल जी को सुला दे, खुद सोती है क्या? लगी वालियां नू नींद नहीं आंदी, तेरी किवें नी अख लग गई, मैं कैसे सो जाऊं? वो तो लगी है जाप में, वो तो लगी है सिमरन में। आपको नींद नहीं आएगी, रात को उठ के टहलोगे, कुछ कुछ करोगे, भक्ति कर लो, नींद नहीं आ रही तो इधर उधर की बातें सोचेंगे, बेड पे लेट जाओ ना, कभी नींद नहीं आ रही तो ऐसा नहीं करोगे मन में कोई भजन गुनगुना लो, कोई पाठ कर लो, कोई सिमरन कर लो। क्या सोचोगे? दुनिया भर की बातें, बेटे की बात, बहू की बात, पड़ोसी की बात, पैसे की बात। रात को तो मेरा बड़ा मूड खराब हुआ, क्यों? अरे बस याद आ गया, सास ससुर अच्छा फैसला नहीं कर गए थे। रात को कहाँ से, बस नींद ही नहीं आ रही थी। तो अब भूत को याद करोगे जो बीत गया, भूतकाल, भूत याद करने से नींद और फिटेगी, नींद आएगी। फूलों की सेज कौन है? परमात्मा। उसको याद करते, उसको याद ही नहीं किया, परमात्मा को याद नहीं किया। हमारे पास वक्त होगा ना, टीवी चलाएंगे, वक्त होगा मोबाइल चलाएंगे, वक्त होगा सिमरन में बैठेंगे। ये नहीं। याद है जब हम लोग छोटे होते थे, हमारे घर के बड़े लोग क्या करते थे, मम्मियाँ वगैरह हमारी काम से फ्री होती थी ना, रामायण ले बैठे, शिव पुराण ले बैठे, घर में सत्य शास्त्रों का पठन पाठन चला करता था। जिसके पास फ्री टाइम है वो अपनी पोथी पढ़ेगा बैठ के। करते थे नहीं, नानी घर चले जाओ, दादी घर चले जाओ, सबके पास यही काम। हम लोगों से भी फ्री हो गए थोड़ी देर, फिर वो अपना पोथी ले बैठते थे, पढ़ते थे ना। हमारे पास क्या काम है आजकल? खाली है तो मोबाइल है, व्हाट्सएप है, यूट्यूब है, बातें हैं, चैटिंग है, नहीं तो टीवी है। देखो हमारा सिमरन से नाता कितना कम होता जा रहा है। वो तो बस सुबह सुबह मंदिर हो आया ना, वो तो मैंने पाठ कर लिया ना, बस हो गया। वो भी बाथरूम से लेके आरती शुरू कर ली कि जब तक बाहर पहुंचूंगा तैयार व्यार होके मत्था टेकूंगा, आरती खत्म हो जाए, चालीसा पूरा हो जाए तब तक। बाकी बाकी माया की बकबक। कभी सोच के देखो, हमारे पास अगर वक्त है वो सिमरन में क्यों नहीं लगा सकते हम? बेकार की बातें सोचना, बेकार के ख्याल करना, बेकार के टेंशन्स करना, मूड ऑफ ऑन करना, इससे बेहतर है जो वक्त बचे उसको भक्ति में लगा लें, जो वक्त बचे उसको सिमरन में लगा लें, जो वक्त बचे भगवान से आत्मसात करें। अगर श्याम श्याम जपते राधा श्याम हो गई, ये घटना फिर और क्यों नहीं घटी, सोचने वाली बात है। अगर श्याम श्याम जपते राधा श्याम हो सकती है, हम क्यों नहीं परमात्मा का रूप हो सकते? सिमरन करते करते, भक्ति करते करते हम क्यों नहीं परमात्मा का रूप बन सकते? लेकिन सतत सिमरन होए भी तो सही ना। थोड़ी देर हम सिमरन करते हैं, फिर हम माया का चिंतन करते हैं। थोड़ी देर हम सिमरन करते हैं, फिर हमें संसार से अपेक्षाएं, संसार की इच्छाएं। एक तरफ भजन गाएंगे, भगवान तेरे सिवाय किसी से आस ही नहीं है, लेकिन आस कौन सी भगवान से? उसके मिलन की आस होती है, संसार की आस नहीं होती भगवान से। और घर आके पति से भी आस है, पत्नी से भी आस है, बच्चों से भी आस है। तुम तो किसी के भी सगे नहीं हो, हो क्या? भगवान के भी सगे नहीं हो। जब एक भगवान से आस है, दुनिया से छूट जानी चाहिए ना। जब एक परमात्मा से आशा रख ली, फिर और किसी में आशा क्यों रखी है? और किसी से आशा नहीं होनी चाहिए। घर में भी कोई कैसा रहे कैसा चले, कोई बात नहीं, मुझे तो काम ईश्वर से, जगत से काम ही नहीं है। लेकिन वहां भी आस है हमें।
ऐसा नहीं कि हमें वहाँ आस नहीं है, वहाँ भी आस है। मनुष्य स्वार्थी है, भगवान से काम है तो भगवान के पीछे लग लेगा, कहीं भी चल जाएगा, वैष्णो देवी तक भी चला जाएगा, कहाँ अमरनाथ की यात्रा और कौन कौन सी यात्रा पे चला जाएगा, भगवान से काम है। संसार वालों से काम है तो उनके पीछे। स्वार्थ से प्रीत करता है, दिल से प्यार तो किसी से भी नहीं करता। दिल ही प्यार करे ना जिससे करे, प्रीत भीतर की होवे और स्वार्थ पूरा हो या ना हो, प्रीत में अंतर नहीं आना चाहिए। प्यार किया तुमने परमात्मा से, मनोवांछित फल मिले या ना मिले, इससे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। पहली बात तो ये मांग ही नहीं होनी चाहिए, सीधी सी बात है। क्यों मांगें कुछ, क्यों चाहें कुछ, क्यों एक्सपेक्ट करें कुछ? पहले तो मांग ही ना हो। सौदा थोड़ी है। क्या भक्ति कोई सौदा है? एक सच्चे भगत ने बोला, मैं अगर मांगूं तो मांगूं, तुम ना कुछ देना मुझे, वरना फिर प्रेमी नहीं मजदूर हो जाऊंगा मैं। भगवान मैं गलती से मांग भी बैठूं, तुम ना कुछ देना मुझे, तुम देना नहीं, वरना फिर प्रेमी नहीं रह जाऊंगा ना। जैसे मजदूर है, उसने मेहनत की, मेहनताना मांग लिया, मैंने जरा सा सिर झुकाया, भक्ति की और भगवान से मांग लिया। तो कहते हैं मैं अगर मांगूं तो मांगूं, तुम ना कुछ देना मुझे, वरना फिर प्रेमी नहीं मजदूर हो जाऊंगा मैं। मैं तेरे दर का मजदूर नहीं बनना चाहता हूं। जो मजदूरी लेने आ जाए, मेहनताना लेने आ जाए, मैं वो नहीं बनना चाहता। मैं तो तुम्हारा प्रेमी कहलाना चाहता हूं। और प्रेमी वो होता है जो प्रेम के लिए प्रेम करता है, कोई आशा नहीं रखता है। संसार में भी आपको ऐसे प्रेमी नहीं मिलेंगे, है ही नहीं कोई। स्वार्थ है, मेरी इच्छा पूरी होनी चाहिए। बोलते हैं हम भाई लव मैरिज कर ली, अच्छा फिर खुश हो, एक दूसरे से लड़ाई नहीं होती, एक्सपेक्ट नहीं करते, करते हैं। मेरी इच्छा पूरी करो तो इस घर में रह सकती हो, नहीं तो जाओ।
प्यार की खातिर प्यार तो तुम्हारा किसी से भी नहीं है। प्यार वाले के लिए तो लगता है जिसमें इसकी खुशी हो वो, जिसमें मेरी खुशी हो वो नहीं, जिसमें इसकी खुशी हो। अब जब ईश्वर से प्यार होता है तो क्या भाव बनता है? जो तुद भावे साई भली कार, तेरा भाना मीठा लागे, जई विधि राखे राम, जिस रंग में परमेश्वर राखे। फिर तो ये भाव बनते हैं ना तो सुनाने का दिल करता है अपने दुखड़े, ना अपने अभाव कहने का मन करता है, क्योंकि भगवान के प्रेम से हृदय भरपूर रहता है, तृप्त रहता है, गदगद रहता है। ये भगवान के प्रेम की महिमा है, ये प्रेम देवता की महिमा है। जहां भी आपका सच्चा प्रेम होगा ना, आपके मन में उसके लिए कोई शिकायत नहीं रहती है। प्रेम में ही आप गदगद रहते हो, प्रेम में आप भरपूर तृप्त रहते हो। आई गई होती रहती हैं बातें, लेकिन क्योंकि प्रेम में कोई स्वार्थ नहीं है ना, इसलिए कभी मनमुटाव की संभावना नहीं होती है, एक्सपेक्टेंसी नहीं है। अब भक्ति में अगर उम्मीदें लगा लो तो तुम इष्ट भी बदल लेते हो अपना। कोई कहेगा अभी गणेश जी के दिन है, देख रिद्धि सिद्धि के देवता हैं, एक बार उनको पूज ले, चलो वहां चल दिए। फिर किसी ने कहा नहीं माता के नवराते हैं वो कर ले, चलो वहां पहुंच गए। हमारा तो इष्ट भी बदलता रहेगा, क्योंकि स्वार्थ। एक ने इच्छा पूरी नहीं की दूसरे पे चलें, दूसरे ने नहीं की तीसरे पे चलें, लेकिन ये कोई प्रेम तो ना हुआ। प्रेम तो हो जाता है। अब एक पत्नी अगर बोले पति की टांग कट गई मैं तो नहीं रहती, नौकरी नहीं है मैं तो नहीं रहती, तो लगेगा प्यार था ही नहीं ना, स्वार्थी औरत थी। तो हम भक्त की कैटेगरी में गिने जाएंगे? हम भी तो स्वार्थी कहलाएंगे। हमें कौन गिनेगा भक्त की कैटेगरी में कि हम भगत हैं भगवान के? कोई गिनेगा ही नहीं हमको उस कैटेगरी में। यही गिना जाएगा भाई ये तो मजदूर थे, इनको मजदूरी मिल जाती तो ठीक था, नहीं मिलती तो आगे चल दिए ये तो। इसीलिए देखते हो किसी ना किसी देवता का ट्रेंड आ जाता है, अचानक ट्रेंड आ जाता है। ऐसा क्या हो जाता है? चार लोग कहते हैं मेरी इच्छा वहां पूरी हो गई, अब सारी भीड़ उधर भाग ली।
किसी का ईश्वर से प्रेम नहीं है और पहचानता तो सारे रूप मेरे परमात्मा ने ही तो धारण किए हैं। अगर मीरा सांप में देख सकती है, जहर में देख सकती है, हम सर्व में पेखे भगवान नहीं कर सकते क्या? तभी वो सर्वत्र एक ही भगवान है। ये हमें सिखाने के लिए, समझाने के लिए संतों को कितनी मेहनत लग जाती है, कितनी मेहनत लगती है हमें ये बात समझाने के लिए कि परमात्मा ही परमात्मा है। अगर उसने देना है तो कहीं से भी देगा, नहीं देना तो नहीं भी देगा। कौन कहे साहिब को यूं कर और यूं ना कर? कौन कह सकता है? कोई नहीं कह सकता। लेकिन हम तो स्वार्थ के पीछे चलते हैं। डर लगेगा रास्ते में अकेले जा रहे हो, तब याद आ जाए भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। पहले महावीर याद क्यों नहीं था कि अकेलापन लगता ही ना, भूत पिशाच याद ही ना आते। भूत पिशाच याद आने के बाद महावीर याद आ रहे हैं। पहले ही महावीर का सहारा इतना होता कि भूत पिशाच की भावना ही ना आती मन में कि भूत पिशाच कुछ होता भी है। अरे मेरे साथ मेरा भगवान है, मेरा कोई क्या बिगाड़ेगा कुछ, मेरा है ही क्या जो चला जाएगा। ईश्वर के प्रेम में इतना भी एतबार नहीं, ईश्वर में इतना भी विश्वास नहीं कि हमारे मन में गलत बातें आए ना, गलत ख्याल आए ना। इतना भरोसा भगवान का बना रहे कि कोई गलत बात हम सोच ही ना पाए कि हम क्यों सोचें गलत, हमारे अंदर क्यों आए कोई गलत ख्याल, हमारे अंदर क्यों बने कोई गलत भावना। ये भी तो एक बात है। जरूरी है जब हमारे साथ कुछ गलत हो, हमें डर लग रहा हो, हमारे मन में गलत गलत ख्याल आए, तब महावीर जब नाम सुनावे। अब याद आया महावीर का नाम, और महावीर भी कोई अलग तो है नहीं, महावीर भी तेरे घट में बैठा है, कहाँ से आएगा? तेरे घट में ही तो बैठा है, अलग तो कहीं से आएगा नहीं। लेकिन बात वही है कि हमें बस अपने मतलब से काम होता है, और जहां निकल गया ना रास्ता सुनसान, फिर रौनक आ गई। अब बोलो महावीर जब न, महावीर कौन? अब तो याद भी नहीं महावीर। अब तो रौनक है, लोग हैं, अब तो पति मिल गया, अब तो बेटा लेने आ गया, अब भूल गए महावीर को। एक मिनट नहीं लगता।
अभी इतना सारा याद था, अब एक मिनट नहीं लगा विसारने में। देखो, चेक करना अपने अंदर, जिसको हम भक्ति कह रहे हैं वो भी स्वार्थ मात्र है हमारा। ये तो फिर भी भगवान का शुक्र है, बुरा नहीं मानता, सोचता है चलो रीझ भजें खींच भजें, भज तो रहे हैं, शुक्र है। ये तो भगवान कहता है ना, शुक्र है रीझ के खींच के भज रहे हैं मुझे। संतों ने तभी कह दिया, तुलसी मेरे राम को रीझ भजो या खींच, भूमि पड़े के उपजेंगे उल्टे सीधे बीज। पर हम अपनी जगह खड़े होके देखें हमारा हाल क्या है, सोच के देखें हमारी भक्ति का स्वरूप क्या है, हमारा जो ईश्वरीय प्रेम है उसका स्वरूप क्या है, परमात्मा से हमारी लगन कैसी है, परमात्मा से हमारा प्रेम कैसा है, कभी सोच के देखें तो ऐसे लगेगा तुम्हें शायद हम अपने को भक्त भी नहीं कह सकते। और हम अहंकार करते हैं मैं भगत हूं, लेकिन अपने को भक्त भी नहीं कह सकते, क्योंकि हम जहां तहां भगवान का पसारा तो देखते ही नहीं, हम जहां तहां परमात्मा को प्रकट तो करते ही नहीं, हम तो जहां तहां अपने अहंकार को आगे रख के चलते हैं, जहां जहां हम अपनी मैं ही करते रहते हैं। कभी हम कहते ही नहीं है भगवान तुम ही तो हो, और भगवान ने दिखाया है मैं ही तो हूं। कैसे दिखाया? अभी आप देखो एक मंदिर में जाके सारी मूर्तियां एक ही पत्थर से बनी हुई हैं, भगवान तो दिखा रहे हैं मैं ही हूं। राम भी मैं बना, कृष्ण भी मैं बना, नानक भी मैं बना, शिव भी मैं बना, पार्वती भी मैं बना, गणेश भी मैं बना। भगवान तो दिखा रहे हैं मैं ही बना हूं, सारे रूप मैंने ही लिए हैं। एक मंदिर में दिखाने का क्या मतलब कि जैसे यहाँ सारे रूप भगवान के हैं, पूरी सृष्टि में सारे रूप किसके हैं? परमात्मा के ही। नाना रूप धरे बहुरंगी, सारे रूप एक परमात्मा ही धारण करके आया है। अब दुश्मन कौन, दोस्त कौन, अच्छा कौन, बुरा कौन, अपना कौन, पराया कौन, समभाव बनता है फिर। सरव में जोत जोत है सोई, तिस जोत ते हुंदियां चानण, चानण सरव होई।
सब में जोत तो एक ही है परमात्मा की, दिए अलग दिखते हैं, जोत तो एक है। बल्ब अलग अलग दिख रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी तो सब में एक ही है। ऐसे ही बहुत सारे रूप दिखते हुए भी परमात्मा तो एक ही है। सब रूपों को धारण करने वाला तो वो एक है। सबना जिया का एक कोई धाता, सब स्वरूपों को धारण करने वाला वो एक है। अब एक पे नजर रख लो, अनेकता से नजर हट जाए, ये हो जाएगी सच्ची भक्ति, ये हो जाएगा सच्चा सुमिरन। ये वो सिमरन होगा जो हमारे सर्व दुखों की निवृत्ति करेगा। ये सिमरन ऐसा होगा जो अंदर से हमको पीस ऑफ माइंड देगा, शांति देगा, आनंद देगा। तो ऐसा सिमरन करें कि जड़ में चेतन में भगवत दीदार करते हैं, ऐसा सिमरन करें। खाली नाम जपने से नहीं, पर भगवान को सर्वत्र व्यापक जानने से, हर जगह उनको प्रकट करके अपनी मैं को माइनस करने से सिमरन सच्चा तब होता है। ठीक है।